नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है सत्ताईस अप्रैल, बुधवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में पाँच से बारह साल तक के बच्चों को वैक्सीन लगाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। Drugs controller general of India ने कोर्बेवैक्स को पाँच से बारह साल तक के बच्चों और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन को छः से बारह साल तक के बच्चों को लगाने की आपात मंजूरी दी है। राज्य में इस आयु वर्ग के एक करोड़ छप्पन लाख बच्चे हैं। हालांकि पाँच से बारह साल तक के बच्चों को वैक्सीन कब से लगेगी ये अभी तय नहीं है। ये दोनों डोज अट्ठाईस दिन के अंतराल से लगेगी। इसको लेकर बुधवार को सीएम अधिकारियों से चर्चा करेंगे। पूरा उत्तरी भारत इन दिनों भीषण गर्मी में तप रहा है। राजस्थान में भी तापमान अप्रैल में ही पचास डिग्री के करीब पहुंच रहा है। तपते सूरज के साथ हीट वेव और पाकिस्तान सीमा पार से आ रही गर्म हवाएं अब लोगों को झुलसाने लगी हैं। बुधवार सुबह नौ बजे ही तपिश का एहसास होने लगा। मौसम विभाग ने अगले तीन दिन में जोधपुर, बीकानेर, जयपुर और भरतपुर संभाग के पंद्रह जिलों में तापमान दो से तीन डिग्री बढ़ने के साथ अड़तालीस डिग्री के करीब पहुंचने की आशंका जताई है। आधे से ज़्यादा राजस्थान में भीषण गर्मी के साथ लू का अलर्ट भी जारी किया गया है। राजस्थान कांग्रेस में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के बीच एक बार फिर से खींचतान बढ़ने के संकेत मिलने लगे हैं। दोनों खेमों में पंद्रह दिन से तल्खी बढ़ती हुई दिख रही है। सीएम अशोक गहलोत इस बार लगातार तीव्र रुख अपनाए हुए हैं। करीब बीस दिन में अलग अलग मौकों पर सीएम के बयानों में पायलट कैंप के प्रति नाराजगी साफ झलकती है। इधर सचिन पायलट ने भी लंबे समय से सीएम गहलोत के साथ मंच साझा नहीं किया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हो रहे बदलाव की वजह से एक सप्ताह में ही सोने चांदी के दामों में बड़ा बदलाव आया है। पिछले नौ दिनों से स्टैंडर्ड सोना अठारह सौ रुपये सस्ता हुआ है, जबकि चांदी की कीमत में इक्यावन सौ रुपये प्रति किलो की कमी आई है। जयपुर में दस ग्राम चौबीस कैरेट सोने की कीमत घटकर तिरपन हज़ार दो सौ रुपये पर आ गई है, जबकि बाईस कैरेट प्रति दस ग्राम सोने की कीमत पचास हज़ार सात सौ रुपये पर पहुंच गई है। वहीं चांदी रिफाइंड की कीमत घटकर सतासठ हज़ार रुपये प्रति किलो पर पहुंच गई है। झालावाड़ जिले में गर्मी का प्रचंड रूप सामने आते ही अब आगजनी की घटनाएं लगातार बढ़ने लगी हैं। जिले में मार्च और अप्रैल दो महीने में चालीस जगह आग लगी है। इससे लाखों रुपयों का सामान जलकर खाक हो गया। मार्च में सात जगह और अप्रैल में अब तक तैंतीस जगह आग लगने की घटनाएं हो चुकी है। अग्निशमन केंद्र के आंकड़े के अनुसार झालावाड़ शहर में एक मार्च दो हज़ार बाईस को शहर की ग्रीन सिटी में ट्रांसफार्मर में आग लगने की घटना हुई थी। अप्रैल में यह आंकड़ा बढ़कर तैंतीस हो गया। सवाई माधोपुर नगर परिषद आयुक्त नवीन भारद्वाज ने बुधवार सुबह नगर परिषद क्षेत्र के पुराने शहर की सफाई व्यवस्था का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने गंदगी फैलाने वाले आधा दर्जन दुकानदारों के चालान काटे। उन्होंने दुकानदारों को गंदगी नहीं फैलाने और दुकानों पर डस्टबिन रखने के निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि बदलेगा माधोपुर अभियान को लेकर शहर को साफ व स्वच्छ बनाने के लिए लगातार अभियान चलाया जा रहा है।
चौमू उपखंड के चिथवाड़ी गांव में अघोषित बिजली कटौती को लेकर ग्रामीणों का गुस्सा फूट पड़ा। नाराज ग्रामीणों ने बिजली विभाग के ऑफिस पर प्रदर्शन करते हुए अफसरों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। ग्रामीणों ने बिजली सप्लाई को जल्द ही सुचारू करने की मांग की। ग्रामीणों ने कहा कि जब तक जिम्मेदार अधिकारी मौके पर नहीं पहुंचेंगे तब तक उनका धरना जारी रहेगा। पानी के लिए तड़पते हिरण का शिकार होने के बाद वन्यजीव प्रेमियों ने एक अनूठी पहल की है। जैसलमेर के देगराय मंदिर से पुराने तालाब तक पानी की पाइपलाइन बिछाकर काम शुरू कर दिया गया है। अब सूखे तालाब में पानी आने से वन्यजीवों को पानी के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। वन्यजीव प्रेमी सुमेर सिंह भाटी ने बताया कि जिले के फतेहगढ़ तहसील में स्थित श्री देगराय मंदिर के ओरण में वन्यजीवों की प्यास बुझाने के लिए दो किलोमीटर लंबी पाइपलाइन बिछाने का काम किया गया है। सीकर में जल्द ही यूथ हॉस्टल का निर्माण करवाया जाएगा ताकि युवाओं को अलग से मंच दिया जा सके। युवा बोर्ड राजस्थान प्रेसिडेंट सीताराम लाबा ने इसके लिए कलेक्टर को एक प्रस्ताव भेजा है। इस प्रस्ताव पर जल्द ही मुहर लगने वाली है। यूथ हॉस्टल के बनने से सीकर के युवा एक जगह बैठकर चर्चा कर सकेंगे, जिससे नई पीढ़ी अपने भविष्य को लेकर जागरूक हो सकेंगे। अजमेर में दिल्ली की कंपनी की ओर से भेजी गई नौकरानी घर में एक दिन काम करने के बाद हजारों रुपए कैश लेकर फरार हो गई। डॉक्टर ने क्रिश्चियनगंज थाने में मामला दर्ज करवाया है। अशोक मार्ग पर रहने वाले डॉक्टर शगुन विजयवर्गीय ने बताया कि उन्होंने दिल्ली की जय माता दी सर्विस सेंटर कंपनी के मार्फत नौकरानी रखी थी। कंपनी का एक व्यक्ति 22 अप्रैल 2022 को नौकरानी को घर छोड़कर गया। डॉक्टर ने कंपनी के व्यक्ति को कमीशन चार महीने की सैलरी सहित करीब बयालीस हजार रुपये दे दिए, परंतु नौकरानी एक दिन बाद ही घर से कैश लेकर भाग गई। इन दिनों शहर के लोग अल्फांसो हापुस का स्वाद खूब ले रहे हैं, तो अब केसर का इंतजार भी बेसब्री से हो रहा है। दरअसल हर साल सबसे पहले महाराष्ट्र और दक्षिण भारत से आम की किस्में आना शुरू होती है। पिछले दो साल से कोरोना के कारण लोग आम का स्वाद जम कर नहीं ले पा रहे थे, लेकिन इस साल फिर से आम का बाजार गुलजार है। व्यापारी मुकेश खिलवानी के अनुसार मई तक बाजार में आम की कई किस्में उपलब्ध हो जाएंगी। माउंट आबू में मरम्मत व निर्माण को लेकर लंबे समय से परेशान आबू वासियों को राज्य सरकार की ओर से राहत देने के बाद नवनिर्माण को लेकर नई उम्मीद जगी है। राज्य सरकार द्वारा बहुप्रतीक्षित जोन निर्धारण की मंजूरी देने के बाद अब जल्द नगर पालिका भवन निर्माण समिति की बैठक होगी, जिसमें नक्शे स्वीकृत होने के बाद नियमानुसार माउंट आबू वासियों को भवन निर्माण की स्वीकृति दी जाएगी। राजस्थान में ऐसा पहली बार हो रहा है कि सरकार ठेकेदारों को बुला बुला कर शराब के ठेके जारी कर रही है, लेकिन बहुत से ठेकेदार हैं कि शराब के ठेके लेने को ही तैयार नहीं हैं। दरअसल इस बार आबकारी नीति में सरकार ने ठेकेदारों पर इतनी नकेल कस दी है कि एक साल में करोड़पति बनाने वाला ये धंधा अब फायदे का नहीं रहा। यही कारण है कि सरकार एक महीने में भी शराब की 25 फीसदी तक दुकानें नहीं बेच सकी। करीब 1900 दुकानों के लिए 28 अप्रैल को फिर से नीलामी रखी गई है।
राजस्थान में भीषण गर्मी के बीच लू का तीसरा दौर शुरू हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार अधिकतर जिलों का तापमान चौवालीस से पैंतालीस डिग्री के बीच रहने का अनुमान है, जबकि दो चार जिलों का तापमान छियालीस से सैंतालीस डिग्री के बीच रह सकता है। बुधवार को रात का तापमान भी तीस डिग्री सेल्सियस को पार कर गया, यानी रात में भी गर्मी सताने लगी है। मौसम केंद्र जयपुर के निदेशक आर एस शर्मा के अनुसार हीट वेव का तीसरा दौर सप्ताह भर जारी रह सकता है। नगर विकास न्यास कोटा ने शंभूपुरा में आज बड़ी अतिक्रमण की कार्रवाई को अंजाम दिया। शंभूपुरा में बनने वाले प्रस्तावित जेल पर न्यास के अतिक्रमण दस्ते ने अल सुबह पहुंचते हुए कार्रवाई की। साठ बीघा भूमि जो नगर विकास न्यास की है, जिस पर बड़ी संख्या में अतिक्रमी आ जमे हैं। न्यास दस्ते के साथ आधा दर्जन से ज़्यादा थानों की पुलिस, तीन डीएसपी रैंक के अधिकारी और एडिशनल एसपी प्रवीण जैन के नेतृत्व में भारी जाब्ते के साथ इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। यूआईटी की जेसीबी मशीनों ने जेल की भूमि पर हुए अतिक्रमण को ध्वस्त किया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।